हेलो एवरीवन, मैं हूं श्वेता शर्मा। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Acharya fine homes में। दोस्तों, प्लॉट चाहे छोटा हो या बड़ा, किसी भी प्लॉट साइज पर एक अच्छे से अच्छा घर बनाने के लिए एक अच्छे आइडिया की बहुत ज़रूरत होती है। एक अच्छे आइडिया और एक अच्छे प्लान के साथ में किसी भी प्लॉट साइज पर एक बेहतरीन घर बनाया जा सकता है। हमने आपको छोटे और बड़े प्लॉट पर काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स दिखाए हैं, पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मेन वैशाली के अंदर, यानी कि आपको कहीं भी इंटीरियर नहीं जाना, कोई भी एक्सटेंशन में नहीं जाना है। मेन वैशाली में नर्सरी सर्किल से वॉकिंग डिस्टेंस पर 133 गज में बना हुआ है। इसका एलिवेशन का वर्क आप देख लीजिए, बहुत ही प्यारे एलिवेशन वर्क के साथ में रहेगा। इसमें वुडन टच आपको मिल जाता है, साथ ही साथ में इसकी जो वॉल्स हैं पूरी वॉल्स पे टेक्सचर वर्क किया गया है। साइज की बात करेंगे तो 133 गज में बना हुआ है, 20 बाय 60 के डायमेंशन में। तो 20 का वाइड फ्रंट आपको इस विला में मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर दो विला बने हुए हैं, जिसमें से एक सोल्ड आउट है और एक अभी हमारे पास में अवेलेबल है। तो आप देख सकते हैं इसका जो एलिवेशन का वर्क है काफ़ी प्यारा रहेगा। नेम प्लेट के लिए आपको प्रोविजन दिया है, साथ ही में आपको सिक्योरिटी के पर्पज से वीडियो डोर फोन की फैसिलिटी भी यहाँ पर मिल जाती है। एक बार आप इसके आसपास का सराउंडिंग देख लीजिए, काफ़ी रेजिडेंशियल लोकेशन पर ये लोकेटेड है, तो बहुत ही प्यारी लोकेशन है। कनेक्टिविटी प्रॉपर यहाँ से बिल्कुल मेन सिटी के अंदर है। इसके एंट्रेंस पर आप देख सकते हैं हैवी आयरन डोर यहाँ पर आपको मिल जाता है और यहाँ से एंटर करते ही काफ़ी स्पेशियस पोर्च एरिया आपको मिल जाएगा। पोर्च एरिया हमारा हो जाता है 9 बाय 17 के डायमेंशन में। इजीली आपकी एक फोर व्हीलर यहाँ पर पार्क हो जाएगी। साथ ही इसका जो सीलिंग वर्क है आप देखिए, वुडन वर्क किया है कंसील लैंप के साथ में। और यहाँ पर आपको एक काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है। 3 स्टेप्स के बाद में हमारी मेन एंट्रेंस आ जाती है। साथ ही यहाँ पर आपको वाटर टैंक की फैसिलिटी भी दी गई है और यहाँ पर आप चाहें तो चेयर्स लगाकर आप बैठ भी सकते हैं। तो यहाँ से एंटर करते हैं विला के अंदर। यहाँ पर आपको एक ग्लास वर्क मिल जाता है, साथ ही में आयरन वर्क भी रहेगा। और ये आ जाता है हमारा एंट्री डोर, जो कि काफ़ी हैवी थिकनेस के साथ रहेगा। साथ ही इसमें आपको डिजिटल लॉक की फैसिलिटी भी मिल जाती है। एंटर करते ही आपको मिल जाता है काफ़ी स्पेशियस ड्राइंग एरिया। आप देखिए यहाँ पर 10 सीटर सोफा प्लेस किया गया है। साथ ही में इसके दोनों वॉल्स पे बहुत ही प्यारा वुडन पैनलिंग का वर्क आपको दिया है और बीच में यहाँ पर सिंपल टेक्सचर वर्क दिया है पेंट के साथ में। प्रोफाइल लाइट का वर्क इसमें रहेगा।
सीलिंग डिज़ाइन एक बार आप देख लीजिए, यहाँ पर बहुत ही प्यारा सीलिंग डिज़ाइन मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर आपको ब्यूटीफुल फर्नीचर वर्क भी करके दिया है। इसके साइज़ की बात करेंगे तो 10 बाय 14 के डायमेंशन में रहेगा ये हमारा पूरा स्पेस। तो यहाँ से हम आगे चलते हैं, यहाँ पर आपको एक डोर भी मिल जाता है, तो ये जो आपका स्पेस है बिल्कुल सेपरेट हो जाएगा। और एंटर करते ही आपको बहुत ही अच्छा स्पेस यहाँ पर मिल रहा है। यहाँ पर आपको मिल जाता है पूजा स्पेस, काफ़ी वाइड रहेगा। आप देखिए बहुत ही प्यारा सीएनसी कटिंग जाली वर्क है, नीचे प्रॉपर स्टोरेज आपको दिया है, वास्तु के अकॉर्डिंग इसको बनाया गया है। साथ ही में यहाँ से आगे चलेंगे हम तो यहाँ पर आपको एक पार्टीशन मिल जाता है वुडन वर्क के साथ में, और इधर साइड में आपको एलईडी के लिए स्पेस दिया गया है, तो यहाँ पर आप एलईडी प्लेस कर सकते हैं। और यहाँ पर आ जाएगा आपका प्रॉपर लिविंग स्पेस, तो यहाँ पर आप सोफा सेट लगा सकते हैं। इसके कॉर्नर में बहुत ही प्यारा वुडन वर्क दिया है, आप देखिए प्रोफाइल लाइट का वर्क है, इस तरीके से शेल्फ का वर्क दिया है। और जो इसका सीलिंग डिज़ाइन है इसमें भी आपको मिल जाता है बहुत ही प्यारा प्रोफाइल लाइट का वर्क। तो यहाँ से आप देख सकते हैं डबल सीलिंग हाइट आपको मिल जाएगा ब्यूटीफुल शैंडलियर के साथ में। तो 133 गज में बना हुआ 20 बाय 60 के डायमेंशन में काफ़ी कॉमन साइज रहता है। इस साइज में किस तरीके से आप बेहतरीन घर बना सकते हैं, आप हमारी वीडियो से आइडिया ले सकते हैं। तो यहाँ पर आ जाती है हमारी ओपन किचन जो कि काफ़ी स्पेशियस रहेगी। किचन की बात करें तो 9 बाय 10 के डायमेंशन में हो जाती है हमारी किचन। एल शेप में रहेगा काउंटर टॉप। साथ ही यहाँ पर आपको दो विंडो मिल रही है जहाँ से प्रॉपर वेंटिलेशन बना रहेगा। इसी के साथ में आपको चिमनी की फैसिलिटी भी यहाँ पर मिल रही है। और यहाँ पर आ जाता है आपका बर्नर, स्टोरेज प्रॉपर मिल जाएगा। यहाँ पर आ जाता है हमारा वेट एरिया और साथ ही साथ में गीजर की फैसिलिटी भी आपको मिल रही है। इसी के साथ आपको ओवन की फैसिलिटी, माइक्रोवेव की फैसिलिटी भी यहाँ पर मिल जाती है। फ्रिज के लिए काफ़ी वाइड स्पेस यहाँ पर दिया जा रहा है और वीडियो डोर के लिए आपको यहाँ पर फैसिलिटी मिल जाती है। तो सीधा यहाँ से ही आप देख सकते हैं कि आपके मेन डोर पर कौन आया है। यहाँ पर आपको आपके स्टेयर्स के नीचे एक गैलरी मिल जाती है। तो यहाँ पर आपको एक गैलरी मिल जाती है इस तरीके से, काफ़ी अच्छा स्पेस रहेगा। आप यहाँ पर कुछ स्टोरेज भी कर सकते हैं और वेंटिलेशन भी यहाँ से काफ़ी अच्छा बना रहेगा आपके इस स्पेस में। तो आपको स्टेयर्स के नीचे कोई स्टोरेज नहीं दिया है, ये आपका एक अलग से स्टोरेज हो जाता है। तो ये हमारा proper living and dining area हो जाएगा। और यहाँ पर मिल जाता है हमें एक पाउडर रूम। तो ये हो जाता है 6 बाय 4 के डायमेंशन में हमारा पाउडर रूम, काफ़ी अच्छे स्पेस के साथ में। तो यहाँ पर आ जाता है आपका वॉश बेसिन एरिया, यहाँ पर रहेगी आपकी सीट, साथ ही में आपको यहाँ पर गीजर की फैसिलिटी भी मिल जाती है और डक्टिंग वेंटिलेशन भी आपके इस वॉशरूम में बना रहेगा। तो ये हो जाता है हमारा पाउडर रूम और इसी के बिल्कुल पास में आ जाता है हमारा फर्स्ट बेडरूम। बाकी सभी बेडरूम से बिल्कुल डिफरेंट रहेगा, अटैच वॉशरूम के साथ में हो जाता है। साथ ही सबसे पहले इसकी फ्लोरिंग आप देखिए, वुडन फ्लोरिंग के साथ में रहेगा, काफ़ी रिच लुक आपको इस बेडरूम में मिल जाएगा। साथ ही स्पेस बहुत ही प्यारा रहेगा। इसके स्पेस की बात करें तो 13 बाय 14 के डायमेंशन में हो जाता है ये बेडरूम।
तो यहाँ पर आप देखिए इसके बैक साइड पर कुशन वर्क के साथ में सनमाइका वर्क है, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन रहेगा। दोनों साइड में टेबल आपको मिल जाती है और साथ ही में आपको इस रूम में मिल रही है गैलरी भी। इस तरीके से आप देखिए काफ़ी स्पेशियस है, स्लाइडिंग डोर के साथ रहेगी और यहाँ से वेंटिलेशन और सनलाइट प्रॉपर आपके रूम में बनी रहेगी। बेड के जस्ट सामने आपको मिल जाता है LED space, profile light work के साथ रहेगा। एसी आपको इस रूम में लगा कर दिया जा रहा है। और यहाँ पर आ जाता है हमारा अटैच वॉशरूम। 6 बाय 10 के डायमेंशन में रहेगा ये वॉशरूम। आप देखिए काफ़ी स्पेशियस है। यहाँ पर वेट एरिया बिल्कुल सेपरेट आपका हो जाएगा रेनफॉल शावर के साथ में। यहाँ पर आ जाता है वॉश बेसिन एरिया और यहाँ पर हो जाती है सीट। इसका सीलिंग डिज़ाइन एक बार आप देख लीजिए। और साथ ही में आपको यहाँ पर एक ड्रेसिंग स्पेस भी मिल रहा है, काफ़ी स्पेशियस है। आप देखिए यहाँ पर आपको मिल जाता है wide looking mirror profile light के साथ में। और यहाँ पर आ जाती है हमारी वार्डरोब। वेंटिलेशन भी प्रॉपर इस वॉशरूम में बना रहेगा, तो काफ़ी स्पेशियस वॉशरूम है। और ये हो जाता है हमारा फर्स्ट बेडरूम। यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक स्टडी टेबल भी मिल जाती है, वॉल माउंटेड रहेगी। साथ ही में यहाँ पर आ जाती है दो वार्डरोब और, तो टोटल आपको 3 वार्डरोब इस बेडरूम में मिल रही है, तो काफ़ी अच्छा स्टोरेज भी रहेगा। तो ये हो जाता है हमारा फर्स्ट बेडरूम। चलिए चलते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर पर, जहाँ हमें मिल जाएंगे दो बेडरूम्स। चलिए बात कर लेते हैं इस विला के प्राइस की। तो इस विला का प्राइस रहेगा 2 करोड़ 11 लाख। इस प्राइस में एज it is आपको ये विला मिल जाएगा। तो यहाँ से आ जाती है हमारी स्टेयर्स। स्टेयर्स पर आप देखेंगे इसकी जो रेलिंग है वुडन रेलिंग रहेगी, टफन ग्लास का इसमें वर्क किया है। साथ ही में आपको यहाँ पर फुट लैंप भी मिल जाते हैं, तो नाइट में भी आपको काफ़ी ईजी रहेगा। तो फर्स्ट फ्लोर पर आते ही यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा कॉरिडोर मिल जाता है, बहुत ही अच्छा स्पेस रहेगा वॉकिंग के लिए। और यहाँ से आप देख सकते हैं आपको डबल सीलिंग हाइट मिल जाती है, ब्यूटीफुल शैंडलियर मिल जाएंगे। तो यहाँ हमें मिल जाते हैं दो बेडरूम। तो चलिए देख लेते हैं हमारा सेकंड बेडरूम। तो ये हो जाता है हमारा सेकंड बेडरूम। इसकी फ्लोरिंग भी आप देखिए वुडन फ्लोरिंग रहेगी, काफ़ी एलिगेंट लुक के साथ में हो जाता है। स्पेस बहुत ही अच्छा रहेगा, 13 बाय 16 के डायमेंशन में रहेगा। इसके बैक साइड पर आपको यहाँ पे वुडन वर्क मिल जाता है, साथ ही साथ कुशन वर्क रहेगा। इसका सीलिंग डिज़ाइन देखिए आप, बहुत ही प्यारे वर्क के साथ में हो जाता है सीलिंग डिज़ाइन। साथ ही में आपको इस रूम में मिल रही है बहुत ही स्पेशियस बालकनी। तो ये हमारी बालकनी हो जाती है यूपीवीसी स्लाइडिंग डोर के साथ में। तो ये हो जाती है हमारी स्पेशियस बालकनी। आप देखिए बहुत ही अच्छा वर्क रहेगा, बालकनी में भी टाइल वर्क किया है, वॉल्स पे टेक्सचर वर्क रहेगा। और इसका जो सीलिंग है, सीलिंग में आपको मिल जाता है वुडन टच। साथ ही यहाँ से आप देखेंगे कि तो आपको एक डबल सीलिंग हाइट का व्यू मिल जाता है। यहाँ से वेंटिलेशन आपके इस रूम में बहुत ही अच्छा बना रहेगा और आसपास का सराउंडिंग काफ़ी रेजिडेंशियल है। आप चाहें तो अपनी बालकनी में स्विंग भी लगा सकते हैं, चेयर्स भी लगा सकते हैं।
बेड के बिल्कुल सामने हमें मिल जाता है एलईडी पैनल जो कि फुल वुडन वर्क के साथ रहेगा। इस तरीके से फ्लावरी डिजाइन में प्रॉपर आपको नीचे स्टोरेज मिल जाएगा। एसी आपको इस रूम में भी लगा कर दिया जा रहा है और इसी के पास में आ जाता है हमारा अटैच वॉशरूम। तो एंटर करते ही आपको मिल जाता है ड्रेसिंग एरिया। यहाँ पर आपको 3 वार्डरोब्स मिल जाएंगी और ऊपर भी काफ़ी अच्छा स्पेस है स्टोरेज के लिए। यहाँ पर आ जाता है हमारा wide looking mirror profile light के साथ में और यहाँ आ जाता है हमारा वॉशरूम, सेपरेट रहेगा वुडन डोर के साथ में और 6 बाय 10 की डायमेंशन में हो जाता है। आप देखिए काफ़ी स्पेशियस है। वेट एरिया बिल्कुल सेपरेट हो जाता है, वेंटिलेशन यहाँ से प्रॉपर बना रहेगा। यहाँ पर रहेगा हमारा वॉश बेसिन एरिया और यहाँ पर हो जाती है सीट। गीजर आपको इस वॉशरूम में भी लगा कर दिया जा रहा है। तो ये हो जाता है हमारा सेकंड बेडरूम जो कि काफ़ी स्पेशियस है। अभी चलते हैं हमारे थर्ड बेडरूम की तरफ जो कि इस विला का मास्टर बेडरूम रहेगा। ये आ जाता है हमारा थर्ड बेडरूम जो कि मास्टर बेडरूम रहेगा। 19 बाय 14 के डायमेंशन में स्पेस आप देख सकते हैं, काफ़ी शानदार स्पेस है। बेड यहाँ पर आपका आ जाता है। बेड के जस्ट बैक साइड पर कुशन वर्क के साथ में फुल यहाँ पे वुडन वर्क दिया है। बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है, स्ट्रिप्स वर्क भी रहेगा। साथ ही इसका सीलिंग डिज़ाइन आप देख लीजिए, बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही यूनिक डिज़ाइन रहेगा। यहाँ पर इतना अच्छा स्पेस आपको दिया है, आप चाहे तो यहाँ पर काउच भी प्लेस कर सकते हैं। यहाँ पर वार्डरोब आपको मिल रही है, 3-4 वार्डरोब आपको यहाँ पर मिल जाती है। तो स्टोरेज की तो आपको इस रूम में कोई भी कमी नहीं आएगी। सामने ही आपको मिल जाता है यहाँ पर एलईडी स्पेस, प्रॉपर स्टोरेज के साथ में रहेगा। एसी भी आपको इसमें लगा कर दिया जा रहा है और स्टडी टेबल भी आपको इसमें मिल जाती है। साथ ही वेंटिलेशन के लिए इस रूम में आपको मिल रही है गैलरी। तो यहाँ से वेंटिलेशन भी प्रॉपर बना रहेगा, यूपीवीसी स्लाइडिंग डोर के साथ है और नेचुरल सनलाइट तो आप देख ही रहे हैं इस तरीके से आपके रूम में बनी रहेगी। इस मेन डोर के पीछे हमें मिल जाता है हमारा अटैच वॉशरूम। तो एंटर करते ही यहाँ पर आ जाता है dressing area, proper wide looking mirror के साथ में। यहाँ पर आपको शेल्फ मिल जाते हैं और यहाँ पर आ जाता है हमारा अटैच वॉशरूम। ये भी सेपरेट हो जाएगा वुडन डोर के साथ में और काफ़ी स्पेशियस रहेगा। 6 बाय 9 के डायमेंशन में हो जाता है। वेट एरिया बिल्कुल सेपरेट है रेनफॉल शावर के साथ। यहाँ पर आ जाता है वॉश बेसिन एरिया और सीट हो जाएगी। गीजर आपको इसमें भी लगा कर दिया जा रहा है, साथ ही में डक्टिंग वेंटिलेशन प्रॉपर इसमें बनी रहेगी। तो ये हो जाता है हमारा अटैच वॉशरूम। इस घर के टेरेस एरिया पर आपको मिल जाता है सर्वेंट रूम और एक वॉशरूम भी। I hope आपको ये विला पसंद आया हो। I hope आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और साथ ही में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you so much.